दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस वक्त मैं हूँ कैनन के इमेज स्क्वायर में, जो कि Mira Road में लोकेटेड है। और आज मैं बात करूंगा दोस्तों कैनन के बेस्ट थ्री कैमरास के बारे में जो 2021 में आपको दे सकते हैं बिल्कुल प्रोफेशनल इमेजेस, यानी कि अगर आप एक ऐसा कैमरा ढूंढ रहे हैं जिसके ऊपर आप एक अच्छा खासा प्रोफेशनल काम कर सकें तो ये तीनों कैमरा आपके बहुत ही काम के होंगे। मैं बात करूंगा कैनन के एग्जीक्यूटिव के साथ ताकि वो हमें सारी इन्फॉर्मेशन दे सके, ना केवल प्राइसेस के बारे में बल्कि अगर उनके कोई offers हैं या ईएमआई स्कीम्स है उसके बारे में भी। तो आज का वीडियो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिए। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं इस वक्त मेरे साथ मिस्टर अयाज खड़े हैं और अयाज यहाँ पर जो है सीनियर एग्जीक्यूटिव है। तो अयाज से बात करेंगे आज वो हमें कौन से ऐसे तीन कैमरा बताने वाले हैं जो एक प्रोफेशनल photography के लिए परफेक्ट रहेंगे और जिसमें काफ़ी सारे फीचर्स भी होंगे। प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया अयाज, आपने हमें टाइम दिया। तो अयाज, आज हम कौन से वो तीन कैमरा के बारे में बात करने वाले हैं जो 2021 में मुझे लगता है कि एक प्रोफेशनल photography के लिए परफेक्ट कैमराज रहेंगे।
आज हम बात करने वाले हैं U S R, R six and R five.
Okay
Yes sir. और ये उन फोटोग्राफर्स के लिए जो हम मॉडल photography करते हैं या सिनेमाटोग्राफर सिनेमाटोग्राफर है या बेसिक वेडिंग फोटोग्राफर, तो ये तीनों कैमरास उसके लिए कैपेबल है।
ओके, तो सबसे पहले हम बात करें eos r यहाँ पे।
Yes yes sir.
तो दोस्तों आप देख पा रहे हो ये है eos r camera, हालांकि रिलीज़ होके काफ़ी टाइम हो गया है। आज जैसे मैंने अभी उठाया तो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी इसकी ग्रिप। आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छी ग्रिप है इसकी, पकड़ने में बहुत ही जो है एक अच्छा फील देता है। और दूसरी चीज़ मुझे इसकी अच्छी लगी दोस्तों, एक मिनट थोड़ा सा होल्ड करेंगे। दूसरी चीज़ मुझे इस कैमरा की अच्छी लगी दोस्तों वो है इसका फ्लिप आउट स्क्रीन। तो आप देख पा रहे हो कि अगर आप एक व्लॉगर हैं, ट्रैवल व्लॉगिंग करते हैं या मेरी तरह यूट्यूब के वीडियोस बनाते हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं, तो ये फीचर आजकल बहुत ही डिमांड में है। तो एट अ ग्लांस ये दो फीचर्स तो मुझे बहुत अच्छे लगे इसमें। अब बात करते हैं थोड़ा सा डीप जाके कि भाई क्या इसके मेन फीचर्स हैं, तो थोड़ा सा ऐस बताइए इसके फीचर्स के बारे में।
इसमें अगर देखा जाए तो थर्टी मेगापिक्सल है बॉडी के अंदर, और ये तीनों जो हम आज तीनों कैमरास के बारे में बात करने वाले हैं तीनों फुल फ्रेम कैमरास है। अगर बेसिकली आर की बात करें तो इसमें थर्टी मेगापिक्सल है और इसका इसका जो फोकस पॉइंट दिया है वो hundred to eighty eight percent coverage करता है। जब हम फोकसिंग करते हैं तो फोकसिंग करने में ज़्यादा ईजी हो जाता है आज के टाइम पे। और सेकंड थिंग इसमें आई ट्रैकिंग दिया है। आई ट्रैकिंग जब भी हम पहले जब फोटोग्राफर्स होते थे उन लोग पहले आई पे फोकस करके देन फोटोज़ क्लिक करते थे।
हाँ हाँ।
अभी के टाइम पे बहुत ईजी हो गया है, जो पहले आई पे फोकस हो गया इमीडिएटली फोटोज़ हम क्लिक कर सकते हैं।
ओके, सो इसके इसका अभी प्राइस क्या है आज की डेट में?
इसमें से दो दो रेंज आते हैं। एक तो आता है one forty one forty three thousand में आपको सिर्फ बॉडी मिलेगा, और टू लाख फिफ्टी थाउजेंड में आपको with twenty four one nought five R F lens के साथ मिल जाएगा सर।
ओके, मतलब with kit lens and without kit lens. Okay, तो मान लीजिए आपके स्टोर से कोई परचेस करता है, ये तो आपने मेरे ख्याल से एमआरपी price बताया, बट अगर कोई लेता है तो उसके लिए कुछ स्पेशल डिस्काउंट है?
Without kit lens M R P बताया। जैसे जो भी हमारे पास उस टाइम पे बेस्ट डिस्काउंट होगा, जब भी आपके रेफरेंस है या फिर कोई भी ऐसा कस्टमर आता है स्टोर पे, तो हम उस, उसको उसको क्या बोलते हैं, बेस्ट डिस्काउंट करके दे देंगे उसको।
ओके, तो ये जो पर्टिकुलर कैमरा है EOS R, इसे आप किस तरह, किन तरह की फोटोग्राफर्स को रिकमेंड करना चाहेंगे?
यस। मैं ये तो एक तो वेडिंग फोटोग्राफर हो गया, सेकंड थिंग अगर वेडिंग सिनेमाटोग्राफर है या फिर कोई सिनेमाटोग्राफी करता है तो उसके लिए ज़्यादा बेस्ट होगा, या मॉडल फ़ोटो शूट करना है तो हम सारे वे में हम यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर किसी के लिए, तो ये सारे वे में हम कैमराज यूज़ कर सकते हैं।
अच्छा, एक सवाल और है, वो ये कि देखिए ये एक mirrorless कैमरा है, तो बहुत सारे लोग हमारे चैनल पे पूछते हैं कि सर mirrorless कैमरा और डीएसएलआर में क्या फ़र्क है, तो कुछ इमेज क्वालिटी में फ़र्क है, mirrorless में ज़्यादा अच्छी पिक्चर्स आती हैं या डीएसएलआर में ज़्यादा अच्छी आती है, या कोई ऐसा फ़र्क नहीं है, इट्स ऑल लाइक कि भाई फ़र्क नहीं है भाई इसमें मिरर नहीं है इसलिए mirrorless है, तो ऐसा कुछ फ़र्क है?
हम्म हम्म।
क्योंकि बहुत लोगों का कन्फ्यूजन होता है कि mirrorless में पिक्चर शायद उतनी अच्छी नहीं आती जितनी डीएसएलआर में आती है, या कई लोग सोचते हैं कि डीएसएलआर में पिक्चर उतनी अच्छी आती जितनी कि इसमें आती है।
बेसिकली देखा जाए तो डीएसएलआर एक अलग कैटेगरी है और mirrorless अलग कैटेगरी है। अभी डीएसएलआर में क्या होता है, उसमें मिरर थ्रू लाइट जाके देन हमको फ़ोटोज़ क्लिक करने के लिए मिलता है। इसमें क्या होता है, जब भी हम लेंस लगाते हैं तो यहाँ पे एक सेंसर दिया होता है जो लेंस के अंदर से लाइट जाके सीधा सेंसर पर रख के हमको सीधा स्क्रीन पे देखने के लिए मिलता है। तो वो जो क्लैरिटी होती है वो थोड़ा ज़्यादा हमको देखने मिलता है।
मतलब you mean to से mirrorless थोड़ा मैं बेटर रहता है आज के टाइम में, बिकॉज आजकल
mirrorless सबसे ज़्यादा बेटर है, बेटर है। डीएसएलआर भी बेटर है लेकिन mirrorless और ज़्यादा बेटर है ऐसा।
ओके, तो दोस्तों ये इन्होंने बता दिया price. अब यहाँ पर अगर आपको ये कैमरा लेना है, परचेस करना है, तो आपको स्टोर पे आना पड़ेगा। जैसा कि मैंने बताया Mira Road में है कैनन का इमेज स्क्वायर का काफ़ी अच्छा आउटलेट है ये, तो यहाँ पर आके आपको इसकी इंक्वायरी करनी पड़ेगी। जो भी डिस्काउंट्स उन्होंने कह ही दिया है कि आपको मिल जाएगा। अब बात करते हैं दूसरा कैमरा हमारा EOS R6, और ये तो अभी बिल्कुल लेटेस्ट रिलीज़ है पूरा, तो इसके भी कुछ फीचर्स के बारे में बताइए आज।
अ, इसके फीचर्स के बारे में अगर हम बात, मैं ले लूँ? हाँ, इसके बाद इसके फीचर्स में अगर हम बात करें तो इसका जो मेगापिक्सल है ट्वेंटी मेगापिक्सल है।
हाँ जी बिल्कुल।
और इसमें अगर हमको पहले अगर हम स्टिल्स की बात करें, स्टिल्स के लिए सबसे बेटर कैमरा बेटर कैमरा है, बिकॉज इसमें भी जो आर में दिया है ये आर सिक्स में भी वही फीचर्स दिया है, आई और फेस ट्रैकिंग का, फेस ट्रैकिंग और आई ट्रैकिंग दोनों दिया है इस चीज़ में।
Okay
और उसमें जो आईएसओ है, आईएसओ एक्सपांडेबल हम कर सकते हैं। आईएसओ हम जो देखा जाए तो hundred to twenty five thousand six hundred I S O है इसका। और एक्सपांडेबल अगर हमको करना है तो one lakh one lakh two thousand four hundred है इसके अंदर।
okay, so low light का इसमें जो है काफ़ी अच्छा एक फीचर है इसमें।
ज़्यादा, हाँ हाँ।
ओके, ग्रिप अगेन इसका मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बहुत डीप नहीं है लेकिन it's a reasonably good grip. तो ग्रिप अच्छा है, लाइट वेट है, फ्लिप आउट स्क्रीन इसके अंदर आपको इसमें भी मिल रहा है। सो ई ओ एस आर और ई ओ एस आर सिक्स में क्या फ़र्क है basically?
U S R and R six में बेसिकली ये फीचर्स थोड़ा उसमें चेंज किया है। एक मेगा पिक्सल तो हो गया ट्वेंटी का कम है, लेकिन उसमें फीचर्स और ज़्यादा बढ़ा दिया है इसके अंदर।
मेगापिक्सल का एक तो हो गया भाई, ये ये थर्टी का है, ये ट्वेंटी, मतलब ये कम है वैसे देखा जाए तो। हम्म।
बिकॉज़ देखा जाए तो उसका आई एस ओ कम है और इसका आई एस ओ थोड़ा ज़्यादा दिया कि मतलब जब हम पिक्चर्स क्लिक करते हैं या लो लाइट में अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए तो आर सिक्स सबसे ज़्यादा बेटर होगा उसमें।
ओके। हम्म। ओके। तो दोस्तों मुझे जो, खैर इन्होंने तो अयाज ने बताया, बट मुझे एक जो मेजर फ़र्क नज़र आया ई ओ एस आर, आर में और आर सिक्स में, वो यहाँ पर है कि photography के लिए तो दोनों ही कैमरा बहुत अच्छे हैं, बट वीडियोग्राफी के अंदर यहाँ पर आई थिंक इसमें फोर के सिक्सटी पी पे आप शूट कर सकते हैं, राइट?
Yes sir, yes sir.
सो इसमें आपको मिल रहा है फोर के सिक्सटी पी पे आप इसमें शूट कर सकते हैं, विच इज़ अमेजिंग फीचर दोस्तों। और यहाँ पर आई थिंक जहाँ तक मुझे मालूम है इसमें शायद आपको फुल, जैसे इसके अंदर अगर आप फोर के पे शूट कर रहे हो, थोड़ा सा सरफेस जो है वो थोड़ा सा क्रोप होके आपको मिलता है, शायद इसके अंदर इसमें क्रोपिंग के साथ में आपको फुल, यानी कि जो आप देख रहे हो उतना ही पूरा आपको मिलेगा पूरा।
इसमें नहीं है, नहीं। फुल फुल जो है उतना मिलेगा।
ओके, सो और इसका क्या प्राइस है अभी?
इसका इसमें तो अभी फ़िलहाल बॉडी आती है, बॉडी आपको आएगा two lakh fifty thousand, fifteen thousand में, टू लाख फिफ्टीन, हाँ, दो लाख पंद्रह हज़ार में।
दो लाख पंद्रह हज़ार। ओके ओके
तो इसका सिर्फ अगर आपको लेंस एडिशनल लेना है, जैसा आर एफ के और भी लेंसेज आ गए, फिफ्टी एम एम आ गया, एटी फाइव एम एम आया है, twenty four one nought five चाहिए, थर्टी फाइव एम एम चाहिए, तो हम वो लगा सकते हैं वो।
ओके। अच्छा एक सवाल और, ये तो आपने एम आर पी बताया, बट अगर डिस्काउंट इसमें हंड्रेड परसेंट होगा पूरा।
Yes sir, yes yes sir, obviously discount हो जाएगा
हाँ, तो यहाँ पर दोस्तों अभी सब स्टोर में आप जाएंगे तो सब एम आर पी बताते हैं, लेकिन अगर आपको एक अच्छी डील चाहिए तो मेरा एडवाइस ये कि आप स्टोर में विजिट करिए, वहाँ पर आप नेगोशिएट करिए, एम आई राइट?
sir. Yes sir,
तो अगर नेगोशिएट करेंगे तो आपको डिस्काउंट देंगे, सब लोग देते हैं। तो फिलहाल जो है इसका प्राइस कितना बताया आपने? टू लाख फिफ्टीन, दो लाख पंद्रह हज़ार का इसका एम आर पी है।
two lakh fifteen thousand.
आ, जो आप अभी आप बात, बात कर रहे थे आर एफ लेंसेज की, अब जैसे मैंने कई बार देखा है कि आर एफ लेंसेज थोड़े मुझे एक्सपेंसिव लगे जब मैं ब्राउज़ कर रहा था आपका वेबसाइट और ये, तो एक चीज़ और है, मान लीजिए किसी का बजट नहीं आर एफ लेंस खरीदने का, तो इसमें ई एफ लेंस भी आप लगा सकते हैं थ्रू अडाप्टर।
हम्म हम्म यस लगा सकते हैं। एक, एक उसके लिए बेस्ट चीज़ दिया है मैंने यहाँ पे रखा हुआ है।
अच्छा ओके, हाँ।
हाँ, ये ये
तो एक मिनट, हाँ तो दोस्त मैं एक बार एक बार इसको थोड़ा खोलेंगे, मैं दिखा दूँ थोड़ा सा कैमरा पे। तो ये दोस्तों एक देखिए इसके अंदर आप इस तरह का अडाप्टर भी जो है वो आपके इसमें लग जाता है। तो यहाँ पर आप ना केवल आर एफ लेंस लेने हैं तो वो तो आप ले ही सकते हैं जो कि बेस्ट है इसके mirrorless के साथ, लेकिन अगर आप ओनली photography करते हैं और आपका खाली वर्क photography का है तो I think E F lenses भी आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहेंगे। आपको एक अडाप्टर की ज़रूरत पड़ेगी और आप इसकी सारी ई एफ लेंसेज यूज़ कर सकते हैं। एंड आई थिंक प्राइस में भी ई एफ और आर एफ लेंस में काफ़ी फ़र्क है।
बहुत फ़र्क है सर। आर एफ थोड़ा ही कॉस्टली है, आर एफ देखा जाए तो थोड़ा कॉस्टली है लेंसेज में। तो अगर कोई कोई कस्टमर्स के पास जैसा फाइव डी से स्विच होके अगर आर सिक्स या आर फाइव लेते हैं, उनके पास पुराने पुराने लेंसेज पड़े हुए, तो उनको आर एफ लेंसेज लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज हम वाया अडाप्टर हम ई एफ लेंसेज लगा सकते हैं उसमें।
Okay, so that is this is very good. मान लीजिए अगर आपके पास में एक ऑलरेडी Canon five D mark three या मार्क फोर का कैमरा है, पुराने लेंसेज हैं एल सीरीज़ के, काफ़ी सारे लोग यूज़ करते हैं। तो अगर आप इस पर अपग्रेड करें mirrorless पे तो आपके पुराने लेंसेज भी जो है वो वेस्ट नहीं होंगे, वो काम आएंगे। तो आ, इसके बाद बात करते हैं हम आर फाइव की। आ, ये भी बहुत अच्छा, एक चीज़ मुझे पूछनी थी, काफ़ी लोगों ने मुझे एक सवाल और पूछा है चैनल पे बहुत ज़्यादा, वो भी थोड़ा सा आप क्लियर कर दीजिए। वो हीटिंग का क्या इशू है यार, एक क्योंकि काफ़ी सारे लोग मुझे नीचे लिखते हैं सर अगर हम आर सिक्स ले रहे हैं या आर फाइव ले रहे हैं तो क्या वाकई इसमें ओवर हीट होता है, बंद हो जाता है? काफ़ी लोग बोलते हैं बंद हो जाता है, काफ़ी सारे मतलब रूमर्स हैं। तो आप एज ए स्टोर के अंदर आप काम करते हैं तो आपका क्या फीडबैक है?
बेसिकली देखा जाए तो एक ये रूमर्स ही है, अ, उसमें हीटिंग होता है, मानता हूँ।
नहीं, रूमर्स तो मैं नहीं बोलूँगा क्योंकि है, लेकिन हाँ तो एक हाँ।
हाँ होता है, मैं एक तो मैं बात बात कर रहा हूँ हीटिंग होता है, लेकिन उसमें अगर सही तरीके से अगर हम यूज़ करें कैमरास को, जैसे बेसिकली अगर देखा जाए तो उसमें मेमोरी कार्ड लगता है, मैं आपको चाहिए तो दिखाता हूँ।
हाँ हाँ।
एक मेमोरी कार्ड का भी बहुत मेमोरी कार्ड का भी बहुत इशू आता है। अभी जैसे इसमें एक एसडी कार्ड लगता है और एक C F card type B लगता है इसके अंदर।
ओके।
हाँ, टाइप बी इसमें सी एफ कार्ड लगता है। जैसे जैसे कि अगर हम इसमें अगर एक एग्जांपल अगर इसमें एस डी कार्ड लगता है, अगर एस डी कार्ड लगा के अगर हम शूट करते हैं, जैसे एट के पे अगर हम शूट करें, बिकॉज ऑब्वियसली उसका प्रोसेस थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा और हीट होगा, वो नो डाउट हीट हो, हीट तो होना।
हाँ हाँ।
अगर हम सही कार्ड यूज़ करेंगे तो वो हीटिंग नहीं होगा उतना। जी।
ओके, नहीं काफ़ी लोग जैसे बोलते हैं कि एट के के ऊपर काफ़ी लोगों ने रिपोर्ट किया है कि भाई इसमें ओवर हीटिंग होता है, वार्निंग आती है एंड कैमरा बंद हो जाता है।
हम्म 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 जी।
सो पर्सनली मेरा, मैंने जब एक दो बार मैंने हैंडल किया है आर सिक्स भी, तो मेरा एक्सपीरियंस ये रहा था कि लाइक स्टूडियो के अंदर तो प्रॉब्लम नहीं आ रहा था कुछ भी, लेकिन आउटडोर में स्पेशली जब आप एक्सट्रीम लोकेशन पे शूट कर रहे हैं, यानी कि काफ़ी टेम्परेचर के अंदर जहाँ पे 40 डिग्री 50 डिग्री, 50 तो खैर इंडिया में नहीं होता, 40-42 में ही हालत ख़राब हो जाती है, तो वहाँ पर काफ़ी थोड़ा बहुत लोगों को थोड़ा सा ये ओवर हीटिंग का इशू आया है।
हम्म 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 टेम्परेचर है। हम्म जी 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 जी।
तो इसमें कुछ इस तरह का भी कुछ फर्मवेयर अपग्रेड हुआ है नया, कुछ मैंने सुना था कुछ अभी कैनन ने फर्मवेयर अपग्रेड भी किया है जिससे थोड़ा सा आ, अभी लेटेस्ट क्या है?
हाँ हाँ, लेटेस्ट अभी अपडेट किया है, लेटेस्ट अभी अपडेट किया है, तो उसमें आपको थोड़ा मतलब जो पहले कस्टमर्स के आ रहे थे रिव्यूज़ आ रहे थे कि भाई ओवर हीट हो रहा है, ओवर हीट हो रहा है। एक तो बेसिकली देखा जाए तो अगर एक तो मेमोरी कार्ड का भी है, एक फर्मवेयर का भी था, तो फर्मवेयर लोग कैनन वालों ने अपडेट कर दिया, तो उससे थोड़ा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है।
ओके, प्रॉब्लम कम हो गई।
जी।
ओके, तो दोस्तों अब अगर आपको इस बात को लेके थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो जैसा अयाज बता रहे हैं आप फर्मवेयर को अपग्रेड कीजिए, सही कार्ड आप यूज़ कीजिए, तो ये सारी प्रॉब्लम्स आपको नहीं आएंगी। तो अब जल्दी से आप बताइए आर फाइव का। तो मैंने जैसे अभी आर फाइव उठाया तो सबसे अच्छी चीज़ आर फाइव की मुझे लगी दोस्तों, इसकी ग्रिप काफ़ी डीप ग्रिप है, लाइट वेट है और कैमरा का एक अलग ही फीलिंग आता है दोस्तों। और इसके कितने मेगापिक्सल का है, इसके क्या-क्या फीचर्स हैं?
बेसिकली इसका जो फीचर्स की अगर हम बात करें तो इसका जो मेगा पिक्सल है फोर्टी फाइव मेगा पिक्सल है।
ओके,
और सेकंड उसमें जो आई एस ओ रेंज दिया वो भी बेसिकली देखा जाए तो आर सिक्स से सेम ही है। थोड़े वीडियोस में थोड़ा एक्सपांडेबल कर सकते हैं हम, जो लाइटिंग अगर लो लाइट में अगर शूट करना है या कुछ करना है तो हम ये आर फाइव में भी कर सकते हैं। दूसरा एक इसमें बेस्ट फीचर्स दिया है, आई टी आर ट्रैकिंग दिया है इसमें, जिसमें जिसे कहते हैं
एनिमल या ह्यूमन है ह्यूमन है ट्रैक।
ह्यूमन ह्यूमन और क्या बोलते हैं एनिमल दोनों पे ये ट्रैक करेगा। जैसे आई हो गया, फेस हो गया या हेड हो गया। अगर अगर एक एग्जांपल अगर सब्जेक्ट आपका राउंड घूमता भी है तो वो भी आपका ट्रैक करने लगेगा। और उसका जो आई टी आर फ़ंक्शन दिया है, इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट ट्रैकिंग रिकॉग्नाइज करके एक फ़ंक्शन है इसके अंदर, जिससे अभी कैसा अभी जब भी हम फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं एक एनिमल की, उसका मूवमेंट का अगर बिकॉज़ एनिमल के फ़ोटोज़ क्लिक करने के लिए बहुत टाइम, बहुत पेशेंस रखना पड़ता है, तो ये चीज़ उसमें कम हो गई है।
ओके। हाँ। राइट।
जब आई टी आर पे हम शूट करते हैं तो उसमें जब हम फोकस करके अगर एक एनिमल पे रखते हैं ना, तो जैसे उसका मूवमेंट हमें देखने के लिए मिलता है वैसे हम क्लिक कर सकते हैं।
ओके।
तो उसमें हमें फोकस करके फिर क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी हम फोकस करके देन क्लिक कर सकते हैं।
ओके। तो दोस्तों इन्होंने बताया इसके सारे फीचर्स और एक चीज़ और थी अयाज की इन सब का मैंने सुना है auto focus is very good, specially video के अंदर काफ़ी इंप्रूव है। आई थिंक डुअल पिक्सल टू कुछ है इसमें।
बहुत। हाँ, डुअल पिक्सल, डुअल पिक्सल टू दिया है इसमें।
हाँ, डुअल पिक्सल।
बेसिकली पहले के सारे यू एस आर हो गया, एम फिफ्टी हो गया, वो जो भी डी एस एल आर कैमराज है उसमें डुअल पिक्सल दिया है, लेकिन अभी आर फाइव में डुअल पिक्सल टू दिया है, जो मतलब फोकसिंग स्पीड और फास्ट हो गई है उसके।
राइट राइट।
यस सर।
तो दोस्तों अगर आप मेरे मैंने अभी इसका रिव्यू तो नहीं किया है, देखते हैं अगर ऐसे बात करेंगे, अगर थोड़े टाइम में थोड़ा लॉकडाउन चल रहा है मुंबई में, अगर मैं कोशिश करूँगा अपनी तरफ से इन दोनों कैमरा को रिव्यू करने की, तीनों को ही इमेज क्वालिटी टेस्ट भी करेंगे इसका आने वाले टाइम में। आ, लेकिन आ, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस रहा था, जो मुझे अच्छी चीज़ लगी स्पेशली वीडियो के अंदर, वो ये था कि इसका dual auto auto focus is very amazing. मतलब हाँ।
एक एक कट करूँगा आपको। अ, इसमें एक और एक बेस्ट, एक और एक अच्छा फीचर्स दिया कैनन ने, जो फोर के में वन ट्वेंटी एफ पी एस पर हम शूट कर सकते हैं।
ओ राइट राइट, हाँ ये बताना भूल गए थे। <laughs> सो दोस्तों ये चीज़ जो है बहुत अच्छी है कि कैनन आर फाइव के अंदर you can shoot up to four K one twenty F P S, तो that is amazing.
Yes.
And eight K तो है।
एट के भी है, फुल एच डी भी है, अल्ट्रा एच डी भी दिया है, और भी अच्छे अच्छे फीचर्स है आर एफ आई के अंदर।
ओके ओके। एक सवाल यार है तो मतलब एट के तो दिया है काफ़ी, बट फोर के में ही जो है फाइल्स इतनी हैवी हो जाती है, तो उसका क्या सोल्यूशन?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
एट के पे मतलब it's easy to handle files या आपकी प्रॉक्सी फाइल्स बनानी पड़ती है?
थोड़ा तो हैंडल करना पड़ेगा बिकॉज कैसा है अभी एट के।
क्योंकि क्योंकि सबके पास में एट के को इवन फोर के इज़ मतलब काफ़ी हैवी हो जाता है पूरा।
यस। यस सर, तो उसके फाइल्स फाइल्स थोड़े हैवी हो जाते हैं, लेकिन जब हम अभी एट के में कैनन ने निकाला तो है, लेकिन कैसा है अभी धीरे धीरे जैसा जनरेशन चेंज होगा, वे नए नए पीसी जैसे एप्पल में अब जैसे हम एडिट करते हैं तो उसमें रेंडरिंग करना या फिर कुछ करना, तो एट के की फाइल ऑब्वियसली हाई होना ही है उसका, तो उसका अगर चेंज करना है, उसका कंप्रेस करना है, तो वो अपने को थोड़ा अपडेट के लिए वेट करना पड़ेगा, बाकी लैपटॉप्स वगैरह में भी।
हम्म, हम्म। ओके। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है मैं आप शेयर करना चाहूँगा आपके साथ। देखिए फोर के हो या एट के हो, अगर आपको क्वालिटी अच्छी चाहिए तो डेफिनेटली फोर के एट के में आपको एक बेहतरीन क्वालिटी मिलती है। बट एक जो उसके अंदर पॉइंट है वो आपको ध्यान रखना है कि आपको ज़्यादातर प्रॉक्सी फाइल्स बनानी पड़ेंगी, यानी कि लो रेजोल्यूशन फाइल्स हैं वो आपको क्रिएट करनी पड़ेगी, फिर आप एडिट करिए, उसके बाद जो आपकी एट के या फोर के की फाइल है उसे आप जो है रीलिंक करिए, तब जाके वो पूरा अच्छे से आप रेंडरिंग कर पाएंगे। तो ये एक ड्रॉबैक है। अभी तक जितने भी नए आए, मैं, मैं सिर्फ कैनन की बात नहीं कर रहा हूँ, जितने भी नए जो कैमराज आ रहे हैं वहाँ पर सबसे बड़ा इशू ये आता है स्पेशली वीडियो के अंदर कि आपको प्रॉक्सी फाइल्स बनानी पड़ती हैं। तो अभी तक कोई ऐसा सिस्टम नहीं है, या लैपटॉप या डेस्कटॉप या फिर आप अलग से पूरा असेंबल करके या कस्टमाइज़ अपने आप पूरा फोर के का या एट के का बनाइए, तो वो एक थोड़ा सा खर्चे वाला काम है। बट अगेन बात करें फीचर्स की तो ये तीनों ही कैमरा हैं फीचर लोडेड है, चाहे कैनन का आर फाइव हो या इसका ई ओ एस आर सिक्स हो या ई ओ एस आर हो। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आपको एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर बनना है, एक प्रोफेशनल क्वालिटी के रिजल्ट चाहिए हैं, आप बिलीव करते हैं एक क्वालिटी ऑफ वर्क में, तो 2021 के अंदर कैनन के ये तीनों कैमरा ही बहुत अच्छे ऑप्शन के साथ में है। इसका price तो बताया नहीं, price बताइए इसका क्या price है?
इसका price basically three lakh fifteen thousand है, ओनली बॉडी।
तीन लाख पंद्रह हज़ार की बॉडी है दोस्तों। So very expensive, but again discount मतलब इसके अंदर जाएंगे
ऑब्वियसली सर डिस्काउंट तो होना ही है सर, जब आर आर सिक्स पे हो रहा था आर फाइव पे भी होगा, जो भी डीलर डिस्काउंट होगा वो हम करके दे देंगे।
आर फाइव पे भी होगा। तो मेरे ख्याल से अयाज ये बॉडी किन किस तरह की फोटो, क्योंकि मतलब डिस्काउंट भी करोगे तो इट इज़ एक्सपेंसिव, तो मेरा आ, आपके हिसाब से ये किन लोगों के लिए बेस्ट रहेगी?
यस सर। बेसिकली ये जो uh, एक हमारे uh, जैसा फैशन फोटोग्राफर हो गया या प्रोडक्ट photography हो गया, अभी जैसा कि कोई कोई अभी जैसे आप पीछे देख रहे हो बॉन्डो रूल का, आप ये ये हाँ ये फ्रेम देख रहे हो, तो इसमें कैसा है कि अभी हाई रेजोल्यूशन वाला फ़ोटोज़ चाहिए रहता है जो हमें होल्डिंग पे लगाना हो या फिर बाहर, जैसे अभी प्रोडक्ट photography के लिए तो सबसे ज़्यादा बेस्ट आर फाइव है, जैसा होल्डिंग वगैरह करना है तो उस हिसाब से फैशन फोटोग्राफर के लिए भी ज़्यादा बेस्ट होगा उसमें भी।
हाँ, ये जो है पूरा राइट, हम्म राइट। तो दोस्तों इन शॉर्ट अगर हम बात समझें तो भाई ये है कितना 40 मेगापिक्सल, राइट, 45, 45 मेगापिक्सल का कैमरा है।
फोर्टी फाइव।
तो अगर आप ऐसा काम करते हैं जहां आपको इस तरह की ब्लोअप्स बनाने की, यानी कि आपको इमेज को इतना एनलार्ज करना है, तो हायर मेगापिक्सल का कैमरा जो है वो एक बेटर ऑप्शन होता है। या प्रोडक्ट photography में जहां आपको काफ़ी सारी क्रॉपिंग होती है, या इवन अगर आप इस तरह का काम करते हैं, एग्जीबिशन वाले प्रिंट्स बना रहे हैं, या जैसे कि प्रोडक्ट photography है, ई कॉमर्स है, कैटलॉग शूट है, तो वहाँ पर ये कैमरा एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ऑब्वियसली महंगी बॉडी है, but again you are getting the best product. And अगर इसका इतना बजट नहीं है तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये आर सिक्स मुझे इन तीनों में तो पर्सनली मैं अगर मुझसे आप पूछेंगे तो मुझे आर सिक्स सबसे अच्छा लगा, बिकॉज यहाँ पर आपको ट्वेंटी मेगा पिक्सल्स मिल रहे हैं, वीडियो फीचर्स भी आपको फोर के सिक्सटी पी मिल रहा है, यानी कि ओवरऑल अगर आप देखोगे तो इसके अंदर आपको वो सारी चीज़ें मिल रही हैं जो एक रेगुलर प्रोफेशनल फोटोग्राफर की एक ज़रूरत होती है। और प्राइसिंग की भी इसकी, इसके और इसके कंपैरिजन में थोड़ा बीच का है, but again it is fully loaded. मेरा पर्सनल ओपिनियन है आर सिक्स के लिए। Again R five is the best product and this is for those people जो अभी फुल फ्रेम पे अपग्रेड कर रहे हैं, अभी तक जो है शूट कर रहे थे क्रॉप सेंसर बॉडी पे और mirrorless पे जाना चाह रहे हैं तो ई ओ एस आर भी बहुत अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। तो thank you so much Ayaz. और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ दोस्तों, यहाँ पर जो स्टोर है आप विजिट करिए। फ़िलहाल अभी थोड़ा लॉकडाउन का टाइम है, तो मान लीजिए लॉकडाउन में कोई कस्टमर अगर आता है तो अभी तो बंद है, मेरे ख्याल से एक तारीख तक तो बंद ही है ये।
Yes yes yes
तो आप लोग यहाँ जैसे मान लीजिए कोई आपको कांटेक्ट करता है फ़ोन पे या कुछ, तो आप कैसे यहाँ ये मतलब ये कुरियर से भी भेज सकते हैं?
yes sir, हमारे हमने कुरियर भी अवेलेबल किया है कि अगर कोई कस्टमर कोई अगर जैसा अभी हम Mira Road में अगर हम है तो अगर किसी को बॉम्बे में या फिर किसी को विरार वसई में अगर किसी को भी
नहीं नहीं, I am talking about कि बॉम्बे का तो है ही, मान लीजिए कोई हमारा चैनल जाता है अभी सेवेंटी थ्री कंट्रीज़ में, तो मान लीजिए कोई पंजाब से है, कोई गुजरात से है या कोई राजस्थान से है,
okay okay yes sir yes sir, वहाँ पे भी कुरियर चाहिए तो वहाँ पे भी कुरियर करवा देंगे सर. Yes yes
करवा दे करवा सकते हैं पूरा, ठीक है। तो आप दोस्तों एक बात यहाँ पर स्टोर को कांटेक्ट कीजिए, बात कीजिए इनके साथ में, और मैं एक Promo Code डाल देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, अगर आप मेरा Promo Code यूज़ करेंगे तो आपको मैं एक चीज़ बताऊँ, एक थोड़ा सरप्राइज़ भी ऑफर भी है जो मैंने अयाज से वीडियो के पहले बात किया था, और अयाज वो एक बार बैग निकालिए थोड़ा सा यहाँ से। तो अयाज ने मुझे बताया कि भाई अगर आप मेरा Promo Code यूज़ करते हैं तो आपको ये कितना eleven thousand ओके इलेवन थाउजेंड का आपको एक कैनन का बैग एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा, whether you are buying E O S R R R six और आर फाइव, तो ग्यारह हज़ार का बैग आपको एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा।
eleven thousand price है इसका।
मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना Promo Code लगा दिया है, उससे जब भी अगर आप इनसे इंक्वायरी करें तो उस Promo Code को आप बोलिए तो वो डिस्काउंट कर देंगे। जहाँ तक इनकी प्राइसेस का डिस्काउंट है तो वो आपको स्टोर में आप कॉल करेंगे, वो एग्जैक्टली बता पाएंगे, वो मेरे हाथ में नहीं है। मेरा काम था आपको प्रोडक्ट्स को दिखाना बताना। दोस्तों उम्मीद है आपको ये तीनों प्रोडक्ट्स अच्छे लगे होंगे। एंड 2021 के अंदर जेन्युइनली दोस्तों अगर आप देखोगे तो कैनन के तीनों कैमरा बहुत ही रेलेवेंट हैं, एक फी-, अच्छे फीचर्स के साथ में, और हर तरह की कैटेगरी को जो है वो कवर करते हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, उम्मीद है आज का वीडियो आपको आया होगा बहुत पसंद, और ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों जल्दी से कर दो इसे लाइक, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को कर दो जल्दी सब्सक्राइब, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत ही अच्छा है। फ्री का चैनल है दोस्तों, पैसे तो लगने, सब्सक्राइब करो। इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपके लिए और लेके आएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ।